अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ अली और आप लोग देख रहे हैं HISTORIAN GURU YouTube channel. दोस्तों, आपने बहुत से लोग तो ऐसे देखे होंगे जो कि सियाने होते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो कि सियानेपन में मास्टर किया हुआ होता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ चंद एक ऐसे अकल के नमूनों से मिलवाने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया का निज़ाम ही तब्दील करके रख दिया था। जो लोग महीने में एक दफ़ा ब्रश करते थे वो अब रोज़ाना कोलगेट से ब्रश करना स्टार्ट हो गए, ताकि मास्क पहनकर अपनी ही बदबू से मरने से बच सकें। बल ये तो अंदर की बातें हैं, लेकिन अगर फेस मास्क के इस्तेमाल की बात की जाए तो ये इंतहाई आसान है। बस इसे कानों के सहारे मुंह पर लगा लिया जाता है। लेकिन कुछ लोग इस काम को जुपिटर पर जाने जितना मुश्किल समझते हैं। ये जो पॉलिटिशियन आप देख रहे हैं, ये भी फेस मास्क लगाने की एक जंग लड़ रहे हैं। पहले इन्होंने मास्क लगाया मगर वो भी सर पर, और दूसरी दफ़ा इन्होंने कोशिश की तो वो भी बड़ी मुश्किल से इन्होंने मास्क आंखों पर लगाया। वेल, इतनी ट्राई के बावजूद भी ये मास्क लगाने में नाकाम रहे। उसके अलावा ये जो किंग कोबरा आप देख रहे हैं, ये भी फेस मास्क लगाने का तरीका बता रहे हैं, लेकिन इनसे एक फेस मास्क नहीं लगाया जा रहा। लगता है इनकी शक्ल देखकर मास्क भी शर्मा आ गया। उसके अलावा ये जो रिपोर्टर आप देख रहे हैं, इसने तो मास्क लगाने के सारे ही गुर गटर में बहा दिए। इन नमूनों को देखने के बाद कोरोना वायरस का रिएक्शन कुछ यूं होगा।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
वेल दोस्तों, कहते हैं कि औरतें बहुत ही ज़्यादा बातें करती हैं। मोहल्ले की आंटियां दो घंटे लोगों की माँ बहनें करने के बाद इतना कहती हैं कि चलो क्या हमें उनसे क्या लेना देना। और कभी तो इनकी डिस्कशन इतनी इम्पोर्टेंट होती है कि वो कहीं पर भी स्टार्ट हो जाती हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें भी दो लड़कियां रोड के बीचों बीच खड़े होकर शायद नई नवेली बहू के नखरों पर बहस कर रही थीं। वेल, पहले तो ड्राइवर ने इनको इग्नोर किया, मगर जब ड्राइवर की बर्दाश्त हद से ज़्यादा बढ़ गई तो उसने इनको हॉर्न दिया। वेल, इन लड़कियों को कौन बताए कि ये अपने चाचू के घर नहीं बल्कि एक मसरूफ़ रोड पर खड़ी हैं। वेल, हॉर्न सुनने के बाद ये दोनों ऐसे अलहदा हुई जिसे देख के ये लग रहा था कि दाल में कुछ न कुछ ज़रूर काला है। दोस्तों, आप सबको तो पता है कि टिकटॉक स्टार बनना कोई आम बात नहीं है। एक टिकटॉक स्टार बनने के लिए आपको अपनी शर्म, हया और इज्जत इन तीनों से हाथ धोना पड़ता है। नॉर्मली तो टिकटॉक की videos 15 से 20 सेकंड की होती हैं, मगर इन्हें बनाने के लिए काफ़ी ख्वार होना पड़ता है।
ये जो खूबसूरत और हटे-कटे भाई साहब आप देख रहे हैं, ये भी टिकटॉक पर अपनी डांस की वीडियो बनाकर मशहूर होना चाहते थे। सो इन्होंने कैमरा ऑन किया और अपने घर में ही डांस करना शुरू हो गए। मगर जब कोई हाथी जैसा बदन लेके डांस करेगा तो उनके एरिया में ज़लज़ला तो ज़रूर आएगा। वेल, इनके एरिया में भी कुछ ऐसा हुआ और ज़लज़ला आने के बाद सबसे पहले तो इनके घर का टीवी टूटा और उसके बाद घर का दरवाज़ा नीचे जा लगा। वेल, अब बंदा इतना नाजुक बदन लेके ये काम करेगा तो ये तो होगा। वेल दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने सवैयाँ तो खाई होंगी, जो कि काफ़ी एक स्वीट डिश है। वेल, ये डिश ज़्यादातर औरतें ही बनाती हैं। वेल, क्या हो अगर कोई इस डिश को निंजा टेक्निक में बनाने की कोशिश करे? वेल, ये जो शक्ल आप देख रहे हैं, ये भी निंजा मास्टर बनने के बाद काम ना मिलने की सूरत में अंकल गफ्फार के खोखे पर सवैयों का काम शुरू कर दिया और ये इस वीडियो में बड़े मज़ेदार तरीके से सवैयों को खोलने की कोशिश कर रहा था। पहली दफ़ा तो इसने सवैयों को खूब उछाला, मगर जो ही उसने सवैयों को पाँव पर मारा तो वो नीचे से खोलने के बजाय नीचे से फट गईं और इस बेचारे की सारी सवैयाँ ज़मीन पर जा गिरीं। वेल, इससे ज़्यादा एम्बेरसमेंट और क्या हो सकती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक थी। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल HISTORIAN GURU को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।